तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने अपने यूट्यूब चैनल पे। आ, तो आज का वीडियो जो है बेसिकली ये होने वाला है कि जो जूनियर इंजीनियर के जितने भी एग्जाम्स होते हैं उसके लिए बुक्स कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक बच्चे ने कमेंट किया था कि बुक्स के बारे में बताइए। तो बुक्स जो हैं उसके बारे में आप जब भी कभी कमेंट करेंगे तो मैं वीडियो बनाऊंगा ही बनाऊंगा, क्योंकि बुक्स बताना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो बुक्स पे एक वीडियो बता देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं बुक्स को चूज करने से पहले बुक्स चूज कैसे करी जाती हैं। आज मैं सारा सिस्टम बता दूंगा और ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि बुक्स से रिलेटेड कंफ्यूजन जो होता है वो सभी स्टूडेंट्स को लगभग लगभग होता ही है। तो आज मैं आपको बता देता हूं कि आ, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बुक्स कैसे चूज करी जाती है। सबसे पहले सबसे पहले हमें यह देखना होता है कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन किस प्रकार का है, ठीक है। बुक चूज करने से पहले कि हम जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं वो बेसिकली किस एग्जाम की कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल वो एग्जाम टेक्निकल है, वो एग्जाम नॉन टेक्निकल है, टेक्निकल में भी असिस्टेंट इंजीनियर लेवल का है, गेट लेवल का है, गेट लेवल का है, इंजीनियरिंग सर्विसेज लेवल का है या फिर जूनियर इंजीनियर लेवल का है। इसके हिसाब से हमेशा बुक्स को चूज करी जाती है। ये नहीं कि एग्जाम जेई का है, ठीक है, तैयारी के लिए आपने बुक ले ली इंजीनियरिंग सर्विसेज की, ठीक है। तो आपको डिसाइड करना है कि बुक्स आपको किस तरीके की लेनी है, ठीक है। तो मेजोरिटी ऑफ आजकल जो एग्जाम्स है ज्यादातर वो जूनियर इंजीनियर्स के ही हो रहे हैं। तो जेई लेवल पे जो एग्जाम है, सिर्फ uppcl जेई की मैं बात नहीं कर रहा, सारे जेई के एग्जाम्स की तैयारी किस प्रकार हम बुक्स के थ्रू कर सकते हैं। सबसे पहले बुक्स जो हैं, ठीक है ना, बुक्स जो हैं उनका चुनाव किस प्रकार करा जाता है। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कि मेन जो थिंग होती है ना सारी बुक्स में वो सेम होती है। फॉर एग्जाम्पल electrical मशीन की अगर मैं कोई किताब ले रहा हूं, ठीक है, मान लो मैंने electrical मशीन की किताब ली वीके मेहता, ठीक है, और दूसरी किताब है electrical मशीन की जेबी गुप्ता। बताना दोनों ने सेम ही है, क्योंकि जो पढ़ाई होती है वो होती है यूनिवर्सल कंसेप्ट पे। यूनिवर्सल कंसेप्ट का मतलब क्या होता है? ट्रांसफार्मर यदि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे वर्क करता है, ठीक है, फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे वर्क करता है, तो जेबी गुप्ता जी भी उसको बताएंगे कि फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे वर्क करता है, और वीके मेहता जी भी वही बताएंगे मशीन्स में कि फैराडे लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे वर्क करता है। बस बताने का तरीका दोनों का अलग अलग होता है और जो तरीका आपको भाता है वो आपकी बुक बन जाती है, ठीक है। तो ये होता है बुक का चुनाव करना। भाई बताना सबने एक है। फॉर एग्जाम्पल मैं पावर सिस्टम पढ़ रहा हूं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट या न्यूक्लियर पावर प्लांट मुझे पढ़ना है। वीके मेहता जी भी वही बताएंगे कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में क्या कॉन्सेप्ट यूज होता है, जेबी गुप्ता जी भी वही बताएंगे सारे वही बताएँगे, बी एल थरेजा जी भी वही बताएँगे। फर्क सिर्फ इतना होगा कि उनके डायग्राम बनाने का, समझाने का, किताब के लेखन का हल्का सा तरीका ऐसा होगा। किसी को वीके मेहता का ज्यादा अच्छा समझ आएगा, किसी को जेबी गुप्ता का समझ आएगा। तो किताब आप वो लें जिससे आपको समझ आता है, ठीक है। तो मैंने कौन सी ली थी, मैं आप, अपना प्रोसीजर बता देता हूँ, उस हिसाब से आप इसी तरीके से ये भी ले सकते हैं और, और कोई भी ले सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जिस सब्जेक्ट की किताब हर एक electrical engg के पास होनी चाहिए, वो किताब, वो सब्जेक्ट कौन सा है। पहला electrical मशीन और दूसरा पावर सिस्टम। भले ही प्रेजेंट टाइम में uppcl के अंदर इनकी वेटेज कम हो गई हो, लेकिन बाकी जितने एग्जाम है उनमें इनकी वेटेज ज़्यादा है ही, और वेटेज से कोई लेना देना नहीं होता। यदि आप एक असली electrical engg है और अपना कैरियर जो है वो electrical इंजीनियरिंग के क्षेत्र में बहुत ज़बरदस्त बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों electrical मशीन और पावर सिस्टम की किताब आप पे हमेशा होनी चाहिए। जॉब करने से पहले भी, कॉलेज में भी, तैयारी करते वक्त भी, और जब आप जॉब पे निकल जाएँगे तब भी आपको जो सबसे ज़्यादा काम आएँगी ना किताबें, वो दो ही सब्जेक्ट की आएँगी, electrical मशीन और पावर सिस्टम की। वो चाहे आप किसी भी स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में सेलेक्ट हों, चाहे आप uppcl में सेलेक्ट हों, चाहे आप उत्तराखंड पीसीएल में सेलेक्ट हों, चाहे हरियाणा पीसीएल, चाहे पीएसपीसीएल, चंडीगढ़ पीसीएल, कोई सा भी पीसीएल है, एमपी pgcl है, या फिर किसी एनएचपीसी हो गया, पावर ग्रिड हो गया, electrical मशीन और पावर सिस्टम की ही किताब आपको काम आने वाली है। तो मशीन्स की जो बुक है, ठीक है, मशीन्स की जो बुक है वो आप कौन सी ले सकते हैं। मैंने तो ली थी जेबी गुप्ता की, ठीक है, जेबी गुप्ता, ठीक है, जेबी गुप्ता मशीन्स की। ये जो मशीन्स की जेबी गुप्ता है ना, ये एक तो बहुत मोटी मशीन्स की जेबी गुप्ता है, वो नहीं, इसका ना एक शॉर्टर वर्जन भी आता है सेमेस्टर्स के लिए, ठीक है, शॉर्ट वर्जन भी आता है electrical machines by JB Gupta के नाम से। ये रहा इसका, ये फट गया, इतनी पढ़ी है मैंने कि फट गई हैं अब ये किताबें, तो यहाँ से दिखाता हूँ, electromechanical energy convergence by JB Gupta, ठीक है, ये किताब है मशीन्स की बुक है, और इसमें इतना बेसिक से पढ़ाया हुआ है। और जो मशीन्स के मैंने अभी लेक्चर आधे छोड़े हुए हैं ना, सारी मशीन कराऊँगा अभी, इसलिए छोड़े हुए हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ा रहा हूँ मैं, और साथ साथ में ना ऐसी वीडियोस लेके आ रहा हूँ, थोड़ा डिपार्टमेंट नॉलेज से कंसर्न्ड वीडियोस आजकल ज़्यादा आ रही हैं, तो उन्हीं को। और अभी तो डीडीए का एग्जाम है इसलिए वीडियो स्टॉप हो रखे हैं, जब डीडीए का एग्जाम कल हो जाएगा उसके बाद मैं वापसी वीडियोस चलाऊँगा। उसमें मैंने, मैं पहले एसएससी जेई की स्ट्रेटेजी पे वीडियोस लेके आऊँगा और फिर लेके आऊँगा, मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स भी पढ़ा रहा हूँ मैं, तो इलेक्ट्रॉनिक्स में टनल डायोड आएगा, शॉटकी डायोड आएगा, उसके बाद मशीन्स के भी बीच में मैं लेक्चर्स लेके आऊँगा। और electric measurements and measuring instrument के सिर्फ तीन लेक्चर अपलोड किए हुए हैं, सीधा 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 मेजरमेंट्स भी जल्दी जल्दी करा के इन दो महीनों में मैं खत्म करा दूँगा ये मेजरमेंट्स वगैरह भी। तब तक अभी बात करते हैं electrical मशीन्स की। Electrical मशीन्स में हमारे पास electromechanical energy conversion by JB Gupta, ये ये बुक है, ठीक है। ये बुक जो है बिल्कुल सेमेस्टर, इससे आप जूनियर इंजीनियर की थ्योरी पढ़ सकते हैं, ठीक है, सारे की सारे। ये देखो पूरा बता रखा है इसमें, ठीक है। ये ले सकते हैं आप, और इसी के साथ आप दूसरी भी ले सकते हैं। ये जैसे डीसी मशीन हो गया, ठीक है, ये देखो डीसी मशीन का सारा आर्मेचर हो गया, ठीक है, कैसे होता है सारा बता रखा है, ठीक है, और सब दिखा रखा है, ठीक है, स्टार्टर वार्टर, ठीक है, सब दे रखा है इसमें, ठीक है, सारे हैं, इंडक्शन मशीन से लेके एसी और डीसी मशीन दोनों की कवर है इसमें। तो ये किताब बहुत अच्छी है। अगर ये किताब आप पे नहीं है, आपकी कोई स्टेट बोर्ड की किताब है, वो भी चल सकती है, ठीक है। और इसी तरीके से एक किताब और आती है, सबका नाम ले रहा हूँ मैं, ये तो जेबी गुप्ता थी electrical मशीन्स, एक आती है electrical machines by B L Thareja, वो भी आप ले सकते हैं। और electrical machines by V K Mehta, V K Mehta वो भी बहुत अच्छी किताब है, ठीक है, वो भी आप ले सकते हैं। तो electrical मशीन्स की किताब ये हो गई, ठीक है। इसी तरह आप कोई और भी ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो किताब आती है, सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो आजकल हो गया ना पावर सिस्टम में, वो हो गया जनरेशन का। जनरेशन से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं जनरेशन को लाइटली ले लेते हैं, और जनरेशन से ही आजकल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। फड़ाले पावर प्लांट की रनिंग कॉस्ट कैसी होती है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में क्या होते हैं, स्टैंड बाय लॉसेज होते हैं या नहीं होते, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं। कौन सा प्लांट बेस लोड प्लांट है, पीक लोड प्लांट है, उसके लिए जो सारा रामबाण है ना, जबरदस्त किताब, वो है generation of electrical energy by B R Gupta. बड़ी स्टैंडर्ड किताब है। ये किताब में जनरेशन पूरा कवर है। अगर आपके पास ये किताब नहीं है तो आप वी के मेहता की पावर सिस्टम की किताब भी ले सकते हैं, ठीक है, वो भी इसी तरीके से ही है, ठीक है। वी के मेहता में जो स्टार्टिंग पोर्शन है ना जनरेशन का, अगर आप वो भी पढ़ जाएँगे तो सारे क्वेश्चन आप जनरेशन के अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो जनरेशन के लिए ये किताब है, बी आर गुप्ता की किताब है, सारा जनरेशन इसमें कवर होता है, ऑल टोटली सारा जनरेशन, सारे पावर प्लांट्स, ये देखिए सारा का सारा, ठीक है, सारे power plants, hydro electric power plant हो गया, ठीक है, ये देखिए हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट हो गया, ये रहा hydro electric power plant, nuclear power plant, thermal power plant, captive power generation, solar energy, nuclear energy, renewable source of energy और एनर्जी ऑडिट तक इसमें लास्ट तक कवर है। तो जनरेशन का यदि जिस टाइम मैं जनरेशन पढ़ाऊँगा ना आपको, आपको असली फीलिंग आएगी जनरेशन की। जनरेशन सबसे जबरदस्त। अभी मेरा ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन भी मैंने आधा छोड़ा हुआ, केबल तक वीडियोज हैं उसमें, केबल भी मैंने अभी पूरी नहीं पढ़ाई, अभी केबल्स भी पढ़ाऊँगा मैं, ठीक है। जब तक यूपीपी, यूपीपीसीएल का इस बार एग्जाम होगा सितंबर से भी लास्ट में, ठीक है, सितंबर तक तो मुझे लग रहा है वैकेंसी आएगी, ठीक है, तो अक्टूबर नवंबर तक एग्जाम होगा, तो तब तक तो मैं पूरा जनरेशन भी कवर करा दूँगा। और जनरेशन देखना ऐसा पढ़ाऊँगा ना, आपको भी लगेगा यार वाकई यूट्यूब पे ऐसा जनरेशन कभी नहीं पढ़ा, ऐसे ऐसे पॉइंट। तो जनरेशन के लिए ये किताब ले सकते हैं, और साथ ही साथ में आप वी के मेहता भी यूज कर सकते हैं। किताब बस जो आपको समझ में आए वो किताब होती है, ठीक है।
नेक्स्ट किताब है electric measurements and measuring instruments. तो electric measurements and measuring instruments की जो बुक है वो स्टेट बोर्ड की कोई सी भी आप किताब ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बेसिक सब्जेक्ट है। इसके लिए ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ही वास्ट कोई स्टैंडर्ड बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है। जूनियर इंजीनियरिंग लेवल पे इसके बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं। अब जैसे प्रदीप सिंह बिष्ट जी हैं, उनको भी पता होगा, उन्होंने भी बहुत बार यूपीपीसीएल दिया हुआ है। तो UppCl, lmrc, इनमें जो मेजरमेंट्स का सब्जेक्ट होता है ना, इसमें बहुत ही ज्यादा डेप्थ में नहीं पूछा जाता। इनमें ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो बहुत ही बारीक पॉइंट होते हैं। पीएमएमसी डीसी पे काम करता है, एसी पे काम करता है, किस पे काम करता है, वाट मीटर के अंदर कौन सी डैम्पिंग यूज होती है। तो जो बारीक बारीक चीजें पढ़ने के लिए आपको कोई बहुत ज्यादा स्टैंडर्ड बुक लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। डिफ्लेक्टिंग टॉर्क किस इंस्ट्रूमेंट की आरएमएस वैल्यू पे डिपेंड करती है, क्या होता है, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उसके लिए आप कोई सी भी अपनी स्टेट बुक बोर्ड की बुक यूज कर सकते हैं। किसी ऑब्जेक्टिव बुक के आगे अगर थ्योरी लिखी हुई है कंट्रोलिंग टॉर्क, डैम्पिंग टॉर्क की, वो यूज कर सकते हैं। मैंने फिलहाल ये बुक यूज करी थी। ये जो स्टेट बोर्ड होता है ना, उसका स्टेट बोर्ड है ना, जो स्टेट बोर्ड का, स्टेट बोर्ड का, स्टेट बोर्ड का मैंने इंग्लिश वर्जन यूज किया था, ठीक है। तो इंग्लिश वर्जन की आप कोई भी बुक यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट होता है हमारे पास utilization of electrical energy. Utilization of electrical energy एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो यूटिलाइजेशन ऑफ electrical एनर्जी के लिए आप स्टेट बोर्ड की कोई सी भी अपनी हिंदी की बुक यूज कर सकते हैं। और जो हिंदी में नहीं पढ़ना चाहता, इंग्लिश में पढ़ना चाहता, तो मार्केट में सब कुछ अवेलेबल होता है। अब इतने आधुनिक हो गया है, ठीक है। तो मार्केट में आप ना, आ, कोई से भी, अगर आप इंग्लिश में पढ़ते हैं ना, तो दो पब्लिकेशंस बहुत ही अच्छी हैं स्टेट बोर्ड के लिए, आपको पता होगा। एक सार्थक पब्लिकेशंस होता है, एक ईशान पब्लिकेशंस। तो मैंने ईशान पब्लिकेशंस की ली थी यूटिलाइजेशन ऑफ electrical एनर्जी की। बहुत ही बेसिक बुक है और बहुत ही अच्छे से समझा रखा हर टॉपिक को। ये ले सकते हैं आप, या अपने स्टेट बोर्ड की कोई बुक ही ले सकते हैं यूटिलाइजेशन ऑफ electrical एनर्जी के। तो इसमें भी काफी अच्छा दे रखा है, लैंप्स के बारे में देखो सारा समझा रखा है, कौन सा लैंप किस तरीके का होता है, उनके डायग्राम फिगर बना के, ये देखो टंगस्टन फिलामेंट बीच में टेबल बना के, पॉइंट्स बना के, ठीक है। तो सब अच्छी तरह दे रखा है, ठीक है। तो आप ये ले सकते हैं बुक्स, ठीक है, ठीक है। तो यूटिलाइजेशन ऑफ electrical एनर्जी के लिए आप ले सकते हैं, सार्थक पब्लिकेशन की होगी, ईशान पब्लिकेशन की होगी, नॉर्थ पब्लिकेशन, यही पब्लिकेशन चलते हैं इंग्लिश में। तो हिंदी में तो आपको पता ही है स्टेट बोर्ड की कोई सी भी आप ले सकते हैं, ठीक है। पीएलसी के लिए जो बुक है, पीएलसी के लिए जो बुक है, पीएलसी के लिए आप यूट्यूब लेक्चर्स भी देख सकते हैं, ठीक है, एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस कर सकते हैं कहीं से, ठीक है। बुक्स अगर आपके पास नहीं है और लेना चाहते हैं तो प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर की ये बहुत अच्छी बुक है, ईशान पब्लिकेशंस की प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर्स, और सार्थक पब्लिकेशंस वगैरह की भी आती हैं, वो भी आप ले सकते हैं, नॉर्थ पब्लिकेशंस की भी आती हैं। हिंदी की जो स्टेट बोर्ड की किताब है वो भी बहुत जबरदस्त बुक है प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर्स के लिए, वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। तो पीएलसी आपकी मर्जी, आपको जहाँ से समझ में आता है, पर मैंने तो ये ली थी, तो आप जो सी मर्जी भी ले सकते हैं, ठीक है। तो पीएलसी के लिए तो ये है, ठीक है।
एंटरप्रेन्योरशिप के लिए सुरभि जिंदल चलेगी, ठीक है, एंटरप्रेन्योरशिप की बुक ये सुरभि जिंदल की है। बड़ा यार इसको पढ़ने में ना उबासियां आती हैं ऐसे, इतना बोरिंग सब्जेक्ट है तब भी पढ़ना पड़ता है। बताओ टेक्निकल बंदों को पढ़ना पड़ रहा है ये। एक तो ये यूपीपीसीएल नहीं करा है सारा खराब काम, मेरे को सबसे ज्यादा बोरिंग सब्जेक्ट लगता है ये, ऐसे लगता है कि <laughs> यार अब मैं क्या बताऊं, पर पढ़ना पड़ता है यार, पढ़ना पड़ रहा है। हालांकि मैंने इसको इतना डेप्थ में पढ़ा भी नहीं, मैं ज्यादातर इसके एमसीक्यू ही प्रैक्टिस करता हूँ, क्योंकि मेरे को इसको पढ़ते समय ना नींद आती है ऐसे, ठीक है, लेकिन पर पढ़ना जरूरी है अब ये भी, ठीक है। तो इसके लिए आप ये सुरभि जिंदल की किताब ले सकते हैं, या फिर स्टेट बोर्ड की किताब ले सकते हैं, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं एंटरप्रेन्योरशिप की ना, एंटरप्रेन्योरशिप के यूट्यूब पे एमसीक्यूज हैं वो भी आप पढ़ सकते हैं, या फिर आप विकीपीडिया से भी एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ सकते हैं। जैसे आपने टाइप किया वहां से कुछ कुछ एंटरप्रेन्योरशिप के आ जाते हैं, तो वहां से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। हालांकि ये सब्जेक्ट इतना टफ नहीं है, लेकिन यार टेक्निकल स्टूडेंट्स को ऐसे सब्जेक्ट पढ़ने में ना नींद आती है, ठीक है, थोड़ा सा ऐसा तो होता ही है, आपको भी पता होगा जो टेक्निकल वाला होता है उसको ऐसे सब्जेक्ट बड़े फ्रस्ट्रेशन लगते हैं, खासकर उनका जिनका टेक्निकल बहुत स्ट्रांग होता है, ठीक है। हमें थोड़ा लॉजिस्टिक चीजों को पढ़ने की आदत होती है, इसमें ये बिजनेस खोल दिया उसने, ये फलाना कर दिया, वो फलाना कर दिया, और फिर बंदा ऐसे किताब को लेता है इसी में यूं करके सो जाता है। मैं तो ऐसे सो जाता हूं इसको पढ़ते समय, ठीक है। <clears throat> ये हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है भाई हमारे पास एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए आप ना क्या क्या ले सकते हैं। एमसीक्यू प्रैक्टिस के लिए जनरली एसएससी जेई वगैरह के जो एग्जाम्स हैं, ठीक है, उनमें तो रेपिटेटिव ही आता है ज्यादा, इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड पेपर नहीं आता, ठीक है। तो उसके लिए तो अभी भी कन्वेंशनल बुक्स ही चल रही हैं, जैसे कि एसएससी जेई are Gupta की जूनियर इंजीनियर electrical ये वाली एमसीक्यू की बुक है। दूसरा, दूसरा एसएससी जेई के लिए ना मेड इजी पब्लिकेशन की बुक आती है एमसीक्यू की, वो आप कर, विशाल यादव जी को मेड इजी पब्लिकेशन की अगर उनको निकालना है, उन्होंने मेरे को कमेंट किया था कि सर मुझे एसएससी जेई इस बार निकालना है। एसएससी जेई अगर निकालना है ना, मेड इजी पब्लिकेशंस की ऑब्जेक्टिव बुक लो और सब्जेक्टिव दोनों, और दोनों का रट्टा मार दो, मैक्सिमम क्वेश्चन उसी से आते हैं, देख लेना एसएससी जेई में उससे रिपीट होते हैं बहुत ज्यादा, कुछ कुछ नए होते हैं वो हो जाएगा। और जो मेरी एमसीक्यू सीरीज चल रही है ना एसएससी जेई में, तो वहीं से क्वेश्चन उठेंगे। एसएससी जेई इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं आता प्री में, मेंस निकालना उसका मुश्किल होता है मेंस में, क्योंकि लिखना होता है मेंस में ना, हैंड राइटिंग भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये सारे पॉइंट्स मैं अलग वीडियो में एसएससी जेई के लिए एक डेडिकेटेड वीडियो भी लेके आऊंगा, वहां पर डिस्कस करूंगा। बट are Gupta's की ऑब्जेक्टिव ले सकते हैं और मेड इजी की भी आप ले सकते हैं, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव बुक है R Gupta SSC JE electrical, कईयों को पता भी होगा, एक जैसी सी होती है सारी किताबें। दूसरा, जिस किताब को आपने लेना है वो किताब बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी, आज भी उस किताब को कोई मैच नहीं कर सकता और सारे कंसेप्ट वही किताब बनाती है। उस किताब का नाम है यूथ की किताब। यूथ की किताब आप ले सकते हैं, यहाँ पे मैं इसलिए नहीं लाया, यूथ को मैंने 617 बारी प्रैक्टिस किया हुआ है तो वो फट गया बिल्कुल, ठीक है, उसके मतलब बिल्कुल फट गए हैं पेज, तो वो यहाँ पे लाने लायक नहीं थी। 617 बार मैंने प्रैक्टिस किया, यूथ को, ठीक है। तो 617 बार पढ़ के अभी मैं 618वीं और 19 बार अभी जो पेपर आने वाले हैं उनके लिए फिर से पढ़ूँगा, ठीक है। तो यूथ की किताब यहाँ पे लाने लायक नहीं थी, वो बहुत ही ज़्यादा फट गई है, ठीक है, चिथड़े चिथड़े उड़ गए हैं उसके, ठीक है, क्योंकि यूथ की किताब बहुत इंपॉर्टेंट बुक है और उससे आते भी हैं। चंडीगढ़ में जो पीजीआई हॉस्पिटल का पेपर हुआ है ना अभी, जो एक सीट के लिए हुआ था, उसमें मैं रह गया, उसमें मैं डेढ़ नंबर से रह गया, ठीक है, लेकिन उसमें यूथ से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। और जो सेल होते हैं ना, steel authority of India limited operator cum technician training, उसके मैं स्किल टेस्ट तक पहुँचा था, एनपीसीआईएल के स्किल टेस्ट तक पहुँचा था। वो क्या करते हैं ना, यूथ से ही पा देते हैं। तो यूथ अभी भी कई एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और यूथ आपको पढ़नी जरूरी है, ठीक है। तो यूथ पढ़ लेना एक, ये पढ़ सकते हो आर एस एस सी JE की आर आर बी वाली, वो सॉरी नेक्स्ट है भाई, नेक्स्ट भाई सबसे इंपॉर्टेंट किताब है, ये भी बहुत बारी, ये है भाई objective electrical engineering by R K Rajput. Basic पे अगर जिसको कमांड बनानी है, हर सब्जेक्ट का बेसिक, ठीक है, रामबाण है। तैयारी स्टार्ट करो, आर के राजपूत से स्टार्ट करो, नए लड़कों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आर के राजपूत। देखो ये भी फट गई है, तो आर के राजपूत जो है वो इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। तो ये भी आप ले सकते हैं आर के राजपूत की, और ये होनी भी चाहिए क्योंकि एनएफएल जैसे एग्जाम्स जो है उनमें डायरेक्टली अभी भी पूछा जाता है, तो भाई आर के राजपूत आपको लेनी है, ठीक है। नेक्स्ट है भाई नॉन टेक्निकल के लिए, तो नॉन टेक्निकल के लिए जो बुक है हमारे पास लूसेंट की बुक है, ठीक है। लूसेंट की बुक जनरल नॉलेज के लिए बहुत अच्छी है। इस बुक को पूरा कोई नहीं पढ़ सकता, जो पढ़ेगा वो पागल होएगा। इसमें से कुछ कुछ पॉइंट्स बनाने हैं आपको, पॉइंट्स बना के ही आप इसको कवर कर सकते हो। और सारे पढ़ते हैं, नॉन टेक्निकल की एक ही किताब होती है, नॉन टेक्निकल किस्मत पे भी डिपेंड करता है। इतनी बड़ी जीके है, आपकी जो किस्मत में होगा वो आएगा, ठीक है। तो कुछ कुछ पढ़ के जाओ, ठीक है, पूरा पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, मेन मेन पॉइंट्स हर चीज के, ठीक है। रीजनिंग के लिए कोई भी बुक ले सकते हैं। रीजनिंग के लिए मैंने ली थी बेसिक रीजनिंग बाय अरिहंत। आप इसी तरह कोई सी भी ले सकते हैं, हिंदी में ले लीजिए, इंग्लिश में ले लीजिए। रीजनिंग बिल्कुल नॉर्मल आती है इसमें, ठीक है, जेई एग्जाम्स में, ठीक है। बस प्रैक्टिस पे बात होती है, कम उसमें जो ज्यादा कर गया।
एप्टीट्यूड के अंदर एप्टीट्यूड के अंदर Arihant by fast track mathematics ली थी मैंने ये वाली, ठीक है? आप कोई सी भी ले सकते हैं, आर के राज आर एस अग्रवाल ले सकते हैं, ठीक है? एम टायरा ले सकते हैं, ठीक है? अरिहंत स्पीडी मैथमेटिक्स ले सकते हैं या फिर अरिहंत फास्ट ट्रैक मैथमेटिक्स भी ले सकते हैं, ठीक है? स्पीडी की मैथ्स भी ले सकते हैं, कोई सा भी ले सकते हैं आप, ठीक है? और thank you, यही होती हैं बुक्स, ठीक है? इन्हीं से आता है। यूपीपीसीएल में इन सारी बुक्स के साथ सेमेस्टर बुक्स का पढ़ना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि वहां पे डेप्थ पूछी जाती है हर सब्जेक्ट की सेमेस्टर बुक को, ठीक है? Thank you.